Hello everyone, welcome to my channel. Today we are going to solve question number 6 from exercise 3.2. Question number 6 क्या है? Given the linear equation 2x plus 3y minus 8 equal to 0, हमें कोई linear equation हमारी given है। Write another linear equation in two variables. हमें दूसरी linear equations लिखनी है दो वेरिएबल्स की, जो हमारे ये वेरिएबल्स क्या है, x and y, ठीक है। Such that a geometrical representation of pair is formed. जब उनको ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंट करें तो वो क्या हो, सब फर्स्ट हमारा इंटरसेक्टिंग लाइंस हो, ठीक है, सेकंड हमारी पैरेलल लाइंस हो, थर्ड हमारा कोइंसिडेंट लाइन हो, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे क्वेश्चन जो हमारा क्या गिवन है वो लिख लेते हैं। गिवन है हमको, क्या गिवन है यहाँ पे, pair of linear equation given है, वो हमारी क्या है, two x plus three y minus eight equal to zero, ठीक है। पेयर, जो पेयर ऑफ linear equations होती है उनके स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होते हैं, a one x plus b one y, sorry हाँ, plus c one equal to zero. Second क्या होती थी, a two x plus b two y plus c two equal to zero, यही इसका स्टैंडर्ड फॉर्म होता है ना, ठीक है। तो यहाँ से देखिए आप, ए वन इक्वल टू आपका क्या है, टू है, बी वन इक्वल टू क्या है यहाँ से आपका थ्री है, सी वन इक्वल टू क्या है, माइनस एट है, ठीक है। तो आपको सबसे पहले क्या निकालना है, इंटरसेक्टिंग लाइंस निकालनी है, ठीक है। Intersecting, intersecting lines, intersecting lines की क्या कंडीशन होती थी, a one upon a two ये किसके इक्वल नहीं होता है, b one upon b two के, ठीक है। तो हम यहाँ पे अब हमें a two b two c two, क्योंकि हमें दूसरी linear इक्वेशन बनानी है अनदर, ठीक है, तो हमें ये तो पता है नहीं इनकी वैल्यू। तो आप यहाँ से देखिए ए टू की वैल्यू क्या पुट करें, जो ठीक है, ए टू की सपोज वैल्यू हमने थ्री पुट कर दी यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ से देखिए a one upon a two क्या हो जाएगा, टू अपॉन थ्री, ठीक है। अब ये इसके इक्वल नहीं होता है, तो यानी कि यहाँ पे थ्री है तो यहाँ पे हम फोर पुट कर दें, ठीक है। तो टू अपॉन थ्री किसके इक्वल नहीं, थ्री अपॉन फोर, ठीक है। तो यहाँ से और सी टू हम कुछ भी मान लें, क्योंकि अभी सी टू के यहाँ पे कुछ ऐसा है नहीं, तो सी टू सपोज हमने माइनस सेवन मान लिया, ठीक है। तो यहाँ से हमारी जो दूसरी इक्वेशन बन, क्या बनेगी, ठीक है। तो इसको रखिए इस इक्वेशन में, ए टू की जगह यहाँ पे रखेंगे तो क्या हो जाएगा, थ्री एक्स, थ्री एक्स है ना, बी टू की जगह फोर रखेंगे तो क्या हो जाएगा, plus four y, c two की जगह माइनस सेवन रखेंगे तो minus seven equal to zero, ठीक है। ये आपकी बन गई अनदर इक्वेशन, ठीक है, इक्वेशन टू, इक्वेशन वन आपकी ये गिवन थी। आपको अनदर इक्वेशन निकालने के लिए बोला था ना टू वेरिएबल्स की, तो ये x and y two variables है, इसकी अनदर इक्वेशन आपकी ये बन गई, ठीक है। तो आपका ये क्वेश्चन नंबर सिक्स का फर्स्ट पार्ट था जो सॉल्व हो गया, ठीक है। अब आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड का, सिक्स का सेकंड पार्ट क्या है, सिक्स का सेकंड पार्ट पैरेलल लाइंस, कैसी लाइंस है हमारी, पैरेलल लाइंस, पैरेलल लाइंस, ठीक है। तो पैरेलल लाइन से आप यहाँ से देखिए आपकी इक्वेशन यहाँ पे भी जो सेम यही रहेगी, तो यहाँ से भी आपका ए वन क्या हो जाएगा टू, बी वन क्या हो जाएगा आपका थ्री, सी वन क्या हो जाएगा आपका माइनस एट। यहाँ से ए टू क्या हो जाएगा आपका निकालना होगा, बी टू कुछ ऐसा रखना होगा, सी टू भी आपको ऐसा रखना होगा कि ये पैरेलल लाइंस की कंडीशन सेटिस्फाइड करें। पैरेलल लाइंस की कंडीशन आपकी क्या होती है, A one upon A two equal to B one upon B two होता है, और ये C one upon C two के इक्वल नहीं होता है। ये आपकी पैरेलल लाइंस की कंडीशन होती, ठीक है। तो आपका A one upon A two, तो ए टू की जगह यहाँ पे क्या रखें, सपोज ये ए टू की जगह यहाँ पे रख देते हैं टू ही रख देते हैं, ठीक है, तो आपको इजी हो जाएगा टू। यहाँ पे क्या रख देते हैं थ्री, ठीक है, हम यही रखे दे रहे हैं जो ए यहाँ पे, और यहाँ पे सी टू हमारा क्या हो जाएगा, सी टू ये इक्वल होता नहीं है, तो सी टू की जगह यहाँ पे रखना होगा माइनस नाइन रख देते हैं सपोज, ठीक है। तो आप यहाँ से देखिए यहाँ पे हमने माइनस नाइन रख दिया। अब हम इनको इस फॉर्म में रख के देखते हैं तो हमारा क्या ये इक्वल आती है, A one upon A two, two upon two equal to three upon three equal to minus eight upon minus nine, ठीक है। तो यहाँ से ये तो वन हो जाएगा, थ्री वन जाए ये भी वन हो जाएगा, तो one equal to one equal to eight upon nine, ठीक है। तो आप यहाँ से देखिए ये दो तो इक्वल है, A one upon A two equal to B one upon B two, but C one upon C two equal नहीं है, ठीक है। तो हम इसके लिए भी इक्वेशन लिख देंगे। फर्स्ट इक्वेशन तो हमारी यही है, तो पेयर इसके लिए अनदर इक्वेशन हमारी क्या बन जाएगी, इस इक्वेशन में पुट कीजिए इसको, ठीक है, जो हमारी ये वाली इक्वेशन है, है ना, इसमें पुट करते हैं तो यहाँ से क्या हो जाएगा, two x plus three y minus nine equal to zero, ठीक है। फर्स्ट इक्वेशन तो आपकी ये थी two x plus three y जो आपकी गिवन है minus eight equal to zero, तो ये आपकी गिवन थी और ये आपकी अनदर इक्वेशन निकल के आई है, ठीक है। तो ये हमारी कैसी, जब हम इन दोनों को जब ज्योग्राफिकल रिप्रेजेंट करेंगे तो ये हमारी कैसी होंगी, पैरेलल लाइंस होंगी, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स का सेकंड पार्ट। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स का थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट क्या है, कैसी लाइंस होनी चाहिए, कोइंसिडेंट लाइन होनी चाहिए, ठीक है। थर्ड पार्ट क्या है हमारा, कैसी लाइंस होनी चाहिए, कोइंसिडेंट, ठीक है। कोइंसिडेंट लाइंस की क्या कंडीशन होती है हमारी, ठीक है, A one upon A two किसके इक्वल होता है, B one upon B two के, और ये इक्वल होता है C one upon C two के, ठीक है। तो आप हमारी जो फर्स्ट इक्वेशन हमें क्या गिवन है इसको लिख लेते हैं पहले। हमारी क्या गिवन है, two x plus three y minus eight equal to zero, ठीक है। तो यहाँ से हमारा ए वन क्या हो जाएगा टू, बी वन क्या हो जाएगा आपका थ्री, सी वन क्या हो जाएगा आपका माइनस एट, यही है ना? ठीक है तो A two B two C two ये हमें रखना होगा कि हमारी ये वाली कंडीशन जो है ना सेटिस्फाइड करे। तो सपोज़ यहाँ पे हम रख देते हैं टू सिक्स रख देते हैं, ठीक है? यहाँ पे रख देते हैं नाइन ठीक है? यहाँ पे रख देते हैं माइनस ट्वेंटी फोर ठीक है? आप कुछ भी रख सकते हैं बट इनके जो है ना ये कंडीशंस पर सेटिस्फाइड करनी चाहिए और आप जितने लोग मतलब अलग अलग सॉल्व करेंगे तो इसमें भी बहुत सारे आंसर्स निकल सकते हैं इसके, ठीक है? तो आपको कंफ्यूज होने की बिल्कुल भी यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। तो हम यहाँ पे इसको रखते हैं तो अब हम A one upon A two की जगह रखते हैं तो क्या हो जाएगा? Two upon six equal to B one upon B two क्या हो जाएगा? Three upon nine equal to minus eight upon minus twenty four. तो ये कितना हो जाएगा? टू थ्री जा सिक्स, थ्री थ्री जा nine, minus minus plus eight three जा ट्वेंटी फोर। ठीक है तो कितना आ गया? One upon three equal to one upon three equal to one upon three. ठीक है तो यानी कि ये वाली जो तीनों है, तीनों एक दूसरे के इक्वल आ गए, सब एक दूसरे मतलब तीनों एक दूसरे के इक्वल है ना? ठीक है तो आप यहाँ से यानी कि कंडीशन हमारी सेटिस्फाई कर रही है। अब हम इसके लिए इक्वेशन लिख देते हैं। इक्वेशन क्या ली बनेगी हमारी? फ़र्स्ट इक्वेशन तो हमको गिवन थी अनदर इक्वेशन हमको निकालनी तो क्या होगी? Six x plus nine y minus twenty four equal to zero ठीक है, जब हम इनको ज्योग्राफिकल दोनों इक्वेशंस को रिप्रेजेंट करेंगे तो हमारी कैसी लाइंस होंगी ये? को इंसिडेंट लाइंस होंगी, ठीक है? इनके बहुत सारे सॉल्यूशंस निकल सकते हैं, ठीक है? तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स के थ्री पार्ट्स।